So hey guys, आज मैं जिस मूवी को explain करने वाला हूँ, इसमें दो unmarried couple एक ऐसी जगह पर फस जाते हैं, जहां इंसानों का ghost बेचा जाता था, और तो और और तो को pregnant करके उससे दूद निकाल कर उसके दूद को भी बेचा जाता था, ये मूवी हमें एक deep message भी देती है, आखिर उन couple के साथ क्या क्या होता है, जाने के लिए studio को बिना skip के पूरा जरूर देखना, मूवी की सुरुवात में हम इलिक और नोरा नाम के दो couple को एक बहुती सुनसान सडक पर vacation मनाने के लिए कहीं जाते हुए देखते हैं, नोरा पूशती है कि केतना time और लगेगा, मुझे बहुत ज इसलिए नोरा उस restaurant के पीछे जाकर सुसू करने का decide करती है, उसे वहाँ एक wallet और mobile phone मिलता है, लेकिन वो उसे वहीं छोड़कर सुसू करती है, और वहाँ से car में बैठकर इलिक के साथ आगे निकल जाती है, इलिक देखता है कि car में gas थोड़ा ही रह गया है, इसलिए उन्हे जल्दे से जल्दे किसी gas tank तक पहुचना पड़ेगा, रस्ते में उन्हें एक महिला मिलती है, उसकी car खराब हो गई थी, इलिक उसकी car को ठीक करने का सोच कर उसे jumper केबल से start करने की कोसिस करने लगता है, इधर वो महिला नोरा से बाते करने लगती है, वो से पूछती है क्य से बात कर रही थी, इलिक उसकी car को ठीक नहीं कर पाता, और फिर नोरा के कहने पर वो से sorry बोल कर नोरा की साथ अपने car में बैट कर निकल जाता है, नोरा इलिक से कहती है, वो बिलकुल ही पागल और थी, तुम्हें उसकी help करने की क्या जुरूरत थी, हम उसकी मदद कर रहे निक और नोरा भी ढाबे में जाकर fries और burger order करते हैं, उन्हें वो burger बहुत पसंद आता है, लेकिन जब वो खा रहे होते हैं, तो एक सक्स उन्हें घूर रहा होता है, और तो और जब वो लोग वहां से जाने लगते हैं, तो वही सक्स नोरा से कहता है, तुम यहां safe नहीं हो, वो लोग उस धाबे से निकल कर अपने कार से आके बढ़ते हैं नोरा कहती है मुझे ये सब बहुत ही अजीब लग रहा है उस महीला का हम पर गुसा करना उस रिस्टॉण के पीछे मोबैल और वॉलेट का गिरा होना और अब ये अजीब सा दिखने वाला लड़का और आगे जाने पर उन्हें वहाँ एक गैस स्टेशन मिलता है इलेक कार में गैस भरता है और नोरा स्टेशन के अंदर कुछ खाने पीने की चीज़े लेने चले जाती है गैस स्टेशन पर काम करने वाला सक्स का नाम एंडरियो था वो इलेक से पूछता है क्या आपको खाने के लिए खाना और अराम करने के लिए कमरा चाहिए रात होने वाली थी इसलिए इलेक सोचता है क्यों ना अराम कर लिया जाए क्योंकि वो भी गाड़ी चलाते चलाते बहुत थक गया था एंड्रियो उसे बताता है कि यहां से 20 मिनट की दूरी पर लकड़ियों से बना एक पूराना लाउज है जहां बहुत से लोग आकर रुकते हैं क्योंकि यह सड़क बहुत ही लंबी है जिसके बाद वो दोनों कार लेकर वहां से निकल जाते हैं नोरा कहती है वो गैस स्टेशन का ओनर मुझे थोड़ा क्रीपी लगा पता नहीं उसने हमें जो जगा रिकमेंड की है वो कैसी होगी एलिक कहता है यार मैं थक गया हूँ मुझसे अब और ड्रैव नहीं होगा कोई धुरगटना होने से अच्छा यहीं होगा कि मैं रुकर क नहीं आराम कर लूँ वो लोग ड्रैव करने के बाद फैनली उस जिगा पर पहुंच जाते हैं जहां बहुत सारी कार्स लगी थी दोनों जिब लॉज में जाते हैं तो वहां नीचे डोर पर एक अजीब सा सिंबल था वो दोनों घर की अंदर जाते हैं तो वो घर उन्हें बहुत ही ड्रावनी लगती है और वहां कोई भी नहीं था नोरा कहती है यहां तो कोई नहीं है चलो यहां से वापस चले लेकिन इलेक उसे जूठा प्लेट दिखा कर कहता है देखो तो यहां बहुत से लोग हैं फिर वो लोग चेक करने उपर जाते हैं जहां उन्हें लैं जिगा को छोड़ दिया तो मैंने इसे किराये पर देना शुरू कर दिया वो उन लोगों से बाते करने की कोसिस कर रहा था तभी नोरा उसे कहती है कि क्या आप यहां से जाओगे हम बहुत ठक चुके हैं हम आराम करना चाहते हैं जिसके बाद वो वहां से गुसे में चला जात है एलेक उसके बरताओं के लिए उस पर थोड़ा गुसा करता है रात को वो दोनों साथ में सो जाते हैं लेकिन जब सुबा होती है तो हम उनके बेड के नीचे से किसी को उड़ते हुए देखते हैं उस आदमी ने एक मास्क पैन कर रखा था वो नोरा को किड्नाइप कर ले उसके जाने के बाद नोरा पिंजरे के पास से एक पत्थर को उठा कर पिंजरे की लॉक को तोड़ने की कोषिस करती है लेकिन तब ही दो लोग वहाँ आते हैं और उसे वापज से बेहोस कर देते हैं दुवारा से नोरा को होस आता है तो वो एक चेयर से बंदी हुई थी औ और उसकी दोनों टांगों को फैला कर बान दिया गया था, नोरा खुद को छोडाने की कोसिस करती है, और तभी वहां मास्क लगा कर एक लेडी आती है, वो एक बड़े से इंजिक्शन को नोरा की टांगों के बीच डाल कर उसके अंदर कुछ इंजिक्ट कर देती है, बेसिकल तो जिन लोगों ने भी अब तक इस वडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो अभी तुरंत इस वडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि वडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करने में उतना वक्त नहीं लगते हैं ये एक बहुत बड़ा गाउं था जहां रहने वाले हर लोग मास्क पहनते थे इंसानों का गोस्त काट कर बेचते थे और लड़कियों को प्रेगनेंट करके उनका दूद निकालते थे उन लोगों ने नोरा को भी प्रेगनेंट कर दिया था वो उसे ले जाकर एक तबीले में बन कर देते हैं अब सीद सिर्फ होती है तो हम एक फारम के अंदर पिंजरे में कैट बहुत से इनसानों को देखते हैं इलक भी वही मारने के बाद तीसरी बार में वेख के साथ भी वैसा ही करते हैं और फिर उन्हें पिंजरे से बाहर निकाल कर एक ट्रॉली पर उन्हें लाद देते हैं वो उन्हें एक बुचर खाने में ले जाते हैं जहां उन मास्क मैन का लेडर जो ब्लैक पॉलेथिन का एक एपरोन पहनता था वो काटे गए इंसानों की वाच ब्रेसलिट और घड़ी जैसे चीज़ों को एक ड्रावर में रख कर वहां से कुछ हाथों को पॉलेथिन में लेकर निकलता है जब वो वहां से निकलता है तो हम उस गाउं के बाकी के बहुत सारी लोगों को देखते हैं जो उसी गाउं में अपना काम करते थे और मास्क लगा कर रहते थे वो senior mask man अपने घर में जाता है और उन हातों को घर में रख कर बाहर आता है और एक आदमी को पैसे दे कर उसके कार के डिक्के से एक इंसान को निकालता है और उसे अपने फार में ले जाकर रख देता है अब हम उस landlord को देखते हैं जिसके lodge में इलिक और नोरा रुके थे farm का senior mask man से मिलने आता है तो वो उससे कहता है हमें तीन घंटों के अंदर किसी भी हाल में 80 लोगों का खाना बनाना है इसके बाद landlord किचिन में जाकर सिफ से कहता है कि जल्दी करो हमें ढाई घंटे में 80 लोगों के लिए खाना बनाना है और इस बार काम बिलकुल सफाई से करना क्योंकि पिछली बार client को नाखोन मिल गया था अब सेन सिफ्ट होती है तो हम कुछ लड़कियों को पिंजरे में cat देखते हैं उन्हें pregnant किया गया था और उनके breast से दूद निकाला जा रहा था पिंजरे में cat लड़कियां बहुत ही बुरी हाल में थी तब ही landlord और senior mask man वहां आता है वहां एक महिला ने एक बच्चे को जन में दिया था senior mask man उस बच्चे को उसकी मां से छीन कर उसका weight measure करता है और देखता है कि वह बच्चा काफी स्वस्त है इसका मतलब कि वह अपनी मां का जादा दूद पी जा रहा था इसलिए mask man बच्चे को जमीन पर पटक कर मार देता है वो महिला बहुत तडबती है और रोती है फिर सारे लोग उन महिलाओं के दूद को लेकर वहां से चले जाते हैं और तभी हम उस gas station के honor andryo को देखते हैं वो दिमाग से थोड़ा कमजोर था और वो भी उन लोगों के साथ ही मिला था वो farm में आता है और वो महिला ज जब एक mask man inspection के लिए वहां आता है तो वो उस महिला को मरा पाके senior mask man को बताने जाता है इधर दूसरी तरफ landlord को एक complaint आता है जिसमें उसका client कह रहा होता है कि अब वो उसे कैटरिन का काम नहीं देगा क्योंकि उसके last party में उनके एक guest को इनसान का दात मिला था इसलिए landlord उनसे कहता है हमें एक और मौका दीजिए इस बार हम आपके लिए free में खाना बनाएंगे तभी वहां वो mask man पहुचकर senior mask man को उस औरत के मडर के बारे में बताता है जब सारे लोग वहां पहुचते हैं तो landlord समझ जाता है कि ये काम एंड्रियो का है इसलिए वो बाके के mask man को उसे धूनकर लाने को कहता है अब scene shift होती है तो हम वापस से Nora को धेखते हैं वो बगल के kebin की एक महिला से पूछती है कि हम यहां से बाहर कैसे निकल सकते है तो वो कहती है यहां से बाहर निकलने का कोई उपाई नहीं है नोरा पूछती है यहां हम लोग के साथ क्या हो रहा है त तो हमें काट कर हमारे मास को बेच देते हैं, वो बताती है कि मैं दो साल से यहां हूँ, मेरा एक बच्चा और बहुत सारे मिस्करेच भी हो चुका है, ये सब सुनकर नोरा बहुत दर जाती है, वो उसे ये भी बताती है कि मैं अब इस दुख भरी जिन्दगी से अजाद होने वाली हूँ क्योंकि मैं अब pregnant नहीं हो सकती वहाँ एक और लड़की थी जिसका नाम S था जो वहाँ दो हफ़ते पहले ही आए थी वो रोर रही थी तो नोरा उससे कहती है कि मैं तुम लोगों को यहां से बाहर जरूर निकालूंगी इधर दूसरी तरफ जब वो मास्क मैं एं वो लोग उन्हें खाना ठीक वैसे ही देते हैं जैसे इंसान फार्म में जानवरों को देते हैं लेकिन एंड्रियों खाना गिरा कर वहां से भाग जाता है अब हम वापस से उन सीनियर मास्क मैं के साथ तीन और मास्क मैं को देखते हैं वो फार्म में उस लड़की के हाथों को ऊपर करके बाद देते हैं जो अब प्रिगनेंट नहीं हो सकती थी और उसके पेट को काट कर उसके अतड़ीयों को बाहर निकाल कर बाकी की बॉडी पार्ट्स को भी अपने साथ काट कर ले जाते हैं, उनके जाने के बाद इलिक वहां आता है, जो अभी भी किसी तरह से जि तो वो ट्रक इस्ट्राट नहीं होता और तबी एक मास्क मेन वहां आ जाता है लेकिन वो लोग उसे बचकर भाग जाते हैं और एक चर्च में पहुंच जाते हैं चर्च में भी एक मास्क मेन आ जाता है तो वो चर्च में ही छुप जाते हैं और जब वो लोग चर्च से भाग अंहें देख लेता है, और घंटी बजा कर बाकी की मास्क मैन को इलर्ट करते है भागते भागते इलिक का पैर एक ट्रैप में फस जाता है नोरा उसे छोड़ाने की कोसिस करती है, लेकिन वो नहीं छूटता इसलिए वो इलिक को वही छोड़कर भाग जाती है वो लोग इलेक को एक पथर से कुचल कर मार देते हैं और नोरा बचकर फार्म में जाकर छुप जाती है फार्म में नोरा को वो आदमी मिलता है जिसने उसे ढाबे पर कहा था कि तुम यहां सेफ नहीं हो नोरा उससे वहां से बचकर भागने का उपाय पूशती है तो वो बताता है कि वो लोग आने जाने के लिए बस का इस्तिमाल करते हैं और बस कीचा भी उसी बस के पास वाले घर में होगा जो तुमें घर के खिड़की के पास ही मिल जाएगा तभी वहां लैंडलॉड और सोती है लेकिन बाके के मासक मैं उसके पीछे पढ़े थे और तभी उस कार का गेस भत्म हो जाता है तो नौरा कहर से उदर कर भागने लगती है वो भागते भागते फार्मे के पास पहुंच जाती है और एस को भी अजात करके अपने साथ ले जाती है वो दोनों बस के पास वाले घर में जाते हैं और खिर्की से चाबी चुरा कर वापस से बस के तरफ भागते हैं बस में आने की बाद नोरा जैसे ही बस को स्टार्ट करती है वो देखती है कि ऐस एकदम खामोस है और फिर जब नोरा पीछे मुल कर देखती है तो उसके होस उल जाते हैं क्योंकि सारे मास्क मैन उसी बस में पहले से बैठे थे मुवे के इंड में हम देखते हैं कि उन सारे मास्क मैन ने ऐस और नोरा को मार कर पका दिया है दोस्तों ये कहानी आपको कैसे लगी मुझे कमेंड करके जरूर बताना वैसे अगर मैं आपसे ये कहानी सची है तो क्या आप यकीन करोगे ये कहानी हमें ये बताती है कि कैसे फा रात के एक बज रहे थे और मेरा जो हाल था वो मैं ही जानता हूँ आप इस मुवी के बारे में क्या सूचते हो